अयोध्या में राम लला को देखकर करोड़ों लोगों की आंखें या तो नम हो गई या कोई खुशी से झूम उठा, और हो भी क्यों ना, 500 साल का इंतजार आखिरकार खत्म जो हुआ है। 22 जनवरी 2024 के दिन pran pratishtha का कार्यक्रम पूरे विधि विधान के साथ किया गया। जब से राम लला की मूर्ति देखने को मिली है तब से हर किसी की जुबान पर बस जय श्री राम का ही जाप है। लेकिन मूर्ति देखने के बाद आपके मन में ये सवाल जरूर आया होगा, आखिर मूर्ति का रंग काला क्यों है? चलिए इस वीडियो के जरिए आपकी इस दुविधा को दूर करते हैं और बताते हैं कि आखिर मूर्ति काली क्यों है। राम लला की मूर्ति को शिला पत्थर से तैयार किया गया है, जिसको कृष्ण शिला के नाम से जाना जाता है। यही वजह है कि राम लला की मूर्ति काले रंग की है, जिसे हम श्यामल भी कहते हैं। शिला पत्थर के अपने कई गुण भी हैं। राम लला की मूर्ति को इस पत्थर से ही आखिर क्यों बनाया गया, इस सवाल का जवाब आपको इस पत्थर के गुणों में देखने को मिल जाएगा। दरअसल राम लला की पूजा के समय उनका दूध से अभिषेक किया गया। अब इस पत्थर के गुण के कारण दूध में किसी भी तरह का बदलाव नहीं होगा। इस दूध को पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी नहीं है। इस पत्थर का हजार साल तक कुछ भी नहीं बिगड़ता, इसमें किसी भी तरह का बदलाव नहीं होगा। इसके अलावा वाल्मीकि रामायण में भगवान राम के जिस रूप के बारे में बताया गया है, उसमें उन्हें श्यामवर्णी, बेहद सुंदर, कोमल और आकर्षक बताया है। इसलिए राम लला की मूर्ति का रंग श्यामल रखा है। मान्यता के मुताबिक जन्मभूमि में बाल स्वरूप की उपासना होती है, इसी वजह से भगवान श्री राम की मूर्ति बाल रूप में बनाई गई है। तो आपको बता दें कि राम लला की मूर्ति जब से देखने को मिली है तब से हर किसी की जुबान पर बस जय श्री राम का ही जाप है और इतनी मनमोहक मूर्ति है कि उससे नजर हट नहीं रही। लेकिन लोगों के मन में मूर्ति देखने के बाद ये सवाल भी चल रहा है कि आखिर मूर्ति का रंग काला ही क्यों रखा गया। तो आपको बता रहे हैं इस मूर्ति का रंग काला इसलिए रखा गया क्योंकि जिस शिला पत्थर से इसे तैयार किया गया है, जिसे कृष्ण शिला के नाम से जाना जाता है, और यही वजह रही है कि राम लला की मूर्ति काले रंग की है, जिसे हम श्यामल भी कहते हैं। शिला पत्थर जो कि अपने आप में कई गुणों से भरपूर है और इस पत्थर से ही राम लला की मूर्ति को बनाया गया है, क्योंकि इस पत्थर के में जो गुण हैं वो देखने को मिल रहे हैं।